नमस्कार दोस्तों तो ये वैगनआर है और इसका जो खिड़की का कांच है, यानी कि जो WINDOW GLASS है, इसको अगर हम आधा खोलते हैं तो ये खड़बड़ाहट की आवाज़ करता है, मतलब इससे खड़खड़ाहट की बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है। तो ये आवाज़ जब ये कांच पूरी तरीके से डाउन होता है तब ये आवाज़ नहीं आती। देख रहे हैं आप, ये पूरी तरीके से जब डाउन होगा तो यहाँ पर ये आवाज़ नहीं आएगी और साथ ही अगर ये पूरा बंद होता है तो भी ये आवाज़ नहीं करता। तो आज के इस वीडियो में इसी को सही करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले जो पैनल है इसको निकाल लेते हैं। इसको निकालने के लिए सबसे पहले हमें इस नॉब को ओपन कर लेना पड़ेगा। पहला स्टेप यही है इसको ओपन करने का। उसके बाद एक स्क्रू इधर होता है और एक जो हैंडल है एक स्क्रू यहाँ पर होता है, जो डोर ओपनर है यहाँ पर। तो इसको हमें सा, सारे स्क्रूज़ को निकाल लेना है। स्क्रूज़ निकालने के बाद यहाँ का भी एक स्क्रू होता है, इसको हमें निकाल लेना है और साथ ही इसके बाद ये डोर पैनल आसानी से रिमूव हो जाएगा। बट इससे पहले जो हैंडल है इसको भी हमें निकाल लेना है। इसमें एक लॉक लगा हुआ होता है लोहे का, वो आप स्क्रू ड्राइवर से थोड़ा प्रेस करेंगे तो वो भी निकल जाएगा। इसके बाद जो ये पैनल है इसको आपको बाहर की तरफ पुल आउट करना है तो ये आसानी से बाहर आ जाएगा। तो इसको हमें निकाल लेना है। और यहाँ पर ये जो हैंडल है इसको निकालने के लिए इसको पुल करके दरवाज़ा खुलता है, तो इसको थोड़ा टिल्ट कर लेंगे तो ये पैनल को खोलने में इससे मदद मिलेगी, अदरवाइज़ पैनल इस पर अटक जाता है। अब इसके बाद हमें यहाँ पर ये जो पत्ती लगी है, सपोर्ट लगा है जिससे कि हैंडल जो अटैच होता है, ये भी हमें निकाल लेना है। इसको निकालने के बाद जो इसमें ये जो आप देख रहे होंगे प्लास्टिक लगा हुआ है, प्लास्टिक को भी हमें रिमूव कर लेना है। तो ये प्लास्टिक निकालने के बाद हमें कुछ एक्सेस मिल जाएगी इसके ऊपर, तो मैं भी आपको आगे दिखाता हूँ। पहले प्लास्टिक को रिमूव कर लेते हैं। यहाँ से ग्लू से चिपकाया हुआ होता है, तो इसको आप हल्के हल्के हाथों से रिमूव कीजिएगा, ज़्यादा टाइट से प्लास्टिक फट जाएगा। बाद में हमें इसे वापस से दोबारा भी लगाना है। तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे इसमें कि मेटल की स्लाइड के ऊपर ये जो प्लास्टिक के लॉक्स लगे हुए होते हैं, तो क्या होता है कि धीरे धीरे घिस जाते हैं, घिस जाते हैं तो इससे बहुत ज़्यादा जो ग्लास होता है इस पर प्ले आ जाती है। तो वो क्या होता है, जब ग्लास आधा खुला हुआ होता है तो बहुत ज़्यादा खड़खड़ाहट की आवाज़ इससे आने लग जाती है। तो अगर हम इसको खोल भी दें, बाहर भी निकाल लें तो भी कुछ फ़र्क पड़ने वाला इस पर है नहीं। तो इसमें आप देख भी होंगे मैंने निकालने की कोशिश करी थी तो जो इसका स्क्रू है बहुत ज़्यादा टाइट है, वो घिस भी गया है। खैर वो तो कोई दिक्कत नहीं है, उसको तो हम थोड़ा बहुत उसमें कट मार के उसको दोबारा से खोल सकते हैं, बट इसको खोल कर कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि इसका कोई ऐसा सोल्यूशन है नहीं, या तो ये चेंज ही होगा। बट मैंने इसका एक सोल्यूशन निकाला है, मैं भी आपको आगे दिखाऊंगा। तो ये जो मुझे मैकेनिज्म लगा ये थोड़ा अटपटा सा लगा, क्योंकि ग्लास जैसी चीज़ है और ये जो इस पर स्लाइडर पे चलेगा चलेगा तो इसमें इसने घिसने की प्रॉब्लम आनी ही आनी है। और बाद में सिंगल स्लाइडर मेटल स्लाइडिंग पर अटका हुआ है तो ये आवाज़ करने ही लग जाएगा। तो इसके कुछ और होना चाहिए था यहाँ पर पर जो भी है, चलिए इसको करने की कोशिश करते हैं। तो मेरे पास ये जो कार का एक्सल का बूट की क्लिप होती है, मेटल क्लिप है, ये यहाँ पर है। तो ये मैंने इसका बूट चेंज किया, बूट की क्लिप्स चेंज करी थी, उसमें ग्रीसिंग की थी, तो ये मेरे पास रह गई थी। तो इनको क्या करना है, मैं कोशिश करूँगा कि ये इसके अंदर इसको इंसर्ट कर लूँ। तो क्या होगा, जो इसके बीच का जो गैप है, गैप पूरा बंद हो जाएगा। हाँ, बट इतना ज़रूर है कि जो उससे जो ग्लास है वो रोल डाउन या फिर हमें चढ़ाना होगा तो उसमें ज़रूर ये टाइट हो जाएगा। बट इसका एक सोल्यूशन यही है, अदरवाइज़ ये पूरी जो असेंबली है यही चेंज होगी। तो ये क्यों करनी जब यहाँ पर ये काम हो सकता है। तो और ये परमानेंट चीज़ है, इसको मैंने अच्छे से दबा लिया है। अभी मैं इसको डाल दूँगा और ये मेटल है तो इतनी जल्दी ये ख़राब भी नहीं होगा। और इसको इसके अंदर हमें इंसर्ट करना है किसी तरीके से, प्लास से ठोक कर, मतलब आप हल्के हाथों से ठोकिएगा, इससे कहीं और में मतलब नुकसान ना पहुँचे। और बाद में इसमें कर लेंगे ग्रीसिंग। थोड़ा बहुत हार्ड चलेगा इससे, बट उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये परमानेंट सोल्यूशन हो जाएगा। इसको इसके अंदर इंसर्ट कर लेंगे और साथ ही ये चलेगा तो घिसेगा भी इतनी जल्दी नहीं। जैसे मैं आपको बोल रहा था कि कुछ और इसमें होना चाहिए मैकेनिज्म, मुझे तो थोड़ा सा ऑकवर्ड सा ही, अजीब सा ही लगा, क्योंकि चलेगा इसमें ग्लास चलेगा, ऊपर नीचे होगा तो रोल अप रोल डाउन होगा तो ये तो घिस जाएगा कुछ टाइम बाद, तो इसमें प्ले आ जाएगी। कभी अगर आपकी गाड़ी में भी ये चीज़ होगी तो बड़ी एक इरीटेटिंग सी नॉइज़ लगती है, जब ये पीछे की खिड़कियाँ जब आधी खुली होती हैं तो खड़खड़ खड़खड़ की जो साउंड आती है बड़ी अनोइंग सी लगती है, मतलब इरीटेटिंग सी लगती है। तो मैं भी इसीलिए कर रहा हूँ। तो अब इसके बाद का, इसको इंसर्ट करने के बाद हमें क्या करना है, इनकी दोनों तरफ से इसके जो सिरे होंगे इनको बैंड कर देना, ताकि जब ये विंडो ऊपर नीचे हो तो ये निकले नहीं। इससे क्या होगा, ये लॉक हो जाएंगे दोनों, ऊपर की, ऊपर और नीचे की तरफ से दोनों तरीके से ये लॉक हो जाएंगे। तो इनको हमें स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से इनको बैंड कर लेना है। ये इस तरीके से बैंड हो जाएंगे। बैंड होने का यही एडवांटेज है कि ये बिल्कुल लॉक हो जाएंगे, ऊपर नीचे चाहे कितना भी हम कर लें ये निकलेंगे नहीं। अगर हम इनको बैंड नहीं करेंगे यहाँ पर से तो ये निकल जाएंगे। तो अगर आपके पास ये बूट क्लिप्स नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, कोई भी मेटल की शीट ले सकते हैं। उसमें आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग इसमें सिंगल भी लेयर भी लगा सकते हैं, डबल भी लगा सकते हैं। डबल लगाएंगे तो थोड़ा क्या होगा, बिल्कुल हार्ड हो जाएगा वहाँ पर, मतलब जो इसकी खड़बड़ाहट थी वो पूरी कम हो जाएगी, शीशा एक जगह पे मतलब जो प्ले थी प्ले पूरी तरीके से कम हो जाएगी। बट अगर आप डबल लगाते हैं, डबल में थोड़ा शीशा आपका हार्ड होगा, मतलब जो ग्लास होगा अप डाउन हार्ड होगा, लेकिन जो उससे प्ले है प्ले पूरी तरीके से बंद हो जाएगी। और अगर आपको ज़्यादा प्ले लग रही है, ज़्यादा रफ लग रहा है, तो आप उसको सिंगल भी यूज़ कर सकते हैं, वो अपना काम पूरी तरीके से कर लेगा। मतलब मेन यही होता है यहाँ पर कि जो उसकी जो प्ले है, जो खड़बड़ाहट की नॉइज़ होती है बहुत ज़्यादा, वो हमें कम करनी होती है। तो देखिए यहाँ पर ये चल रहा है, लेकिन थोड़ा हार्ड चल रहा है। तो इसमें क्या करूँगा मैं, ग्रीस लगा लूँगा। ग्रीस या गियर ऑयल, engine oil आप उसका यूज़ कर सकते हैं, बट वो ये कि ज़्यादा मत लगाना, अदरवाइज़ वहाँ पर डस्ट कलेक्ट होगी, फिर वो उसको और ज़्यादा जाम कर लेगी।
तो ये अच्छे से हो गया। इसके बाद इसमें थोड़ा बहुत मैं ग्रीसिंग कर लूँगा, लेकिन उससे पहले मैं इसको up down up down roll down and roll up करके दोनों में देख लेता हूँ कितना ये टाइट टाइट चल रहा है। तो झूठ नहीं बोलूँगा, ये टाइट चल रहा है, बट इतना भी टाइट नहीं है कि इसका यूज़ ना किया जा सके। तो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जो एक्स्ट्रा क्लिप ये रह गई थी तो इसको मैं बैंड कर लूँगा अच्छे से। यहाँ पर थोड़ा बहुत उसका मैंने जो सिरा है उसको मैंने कट कर लिया है, बाकी जितना बचता है उसको मैं इसको ये प्लायर की हेल्प से इसको बैंड कर लूँगा। हाँ तो जैसे मैं आपको बोला था कि अगर आपके पास एक्सल की बूट क्लिप्स नहीं है तो आप किसी भी मेटल पार्ट्स का यूज़ कर सकते हैं, कुछ भी इसमें काम आ जाएगा। बट वो ये कि प्लास्टिक यहाँ पर घिस जाता है, घिसता है तो प्ले आ जाती है। और इसमें एक सिंगल ही यहाँ पर एक स्लाइडर जो पत्ती कह सकते हैं आप इसको, वो है। अगर डबल भी होती तो यहाँ पर ये प्ले नहीं आती, बट इसका कोई और सोल्यूशन है नहीं। पूरी असेंबली चेंज करने से तो मेरे को बेटर यही लगा। ये परमानेंट है, निकलेगा भी नहीं, थोड़ा हार्ड चलेगी तो कोई बात नहीं, वो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये मैंने इसको अच्छे से लॉक कर लिया, यहाँ पर पूरी तरीके से बैंड कर लिया। अब ये कहीं नहीं जाने वाला है यहाँ पर से, चाहे हम कि शीशा कितना भी ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते रहें, ये कहीं नहीं जाएगा। बट वो ये हार्ड चलेगा, वो मैंने आपको बोला है, जो चलेगा वो कोई दिक्कत नहीं है, इतना बहुत तो चल सकता है। बस ध्यान यही रहे कि आप ये जो क्लिप हमने लगाई इसको पूरी तरीके से इसमें अच्छे से इंसर्ट कर लिया ताकि ये निकले नहीं, मतलब बाहर को ना निकले, ऊपर नीचे तो बिल्कुल नहीं निकले क्योंकि लॉक हो चुकी है दोनों साइड से। तब मैं क्या करूँगा, इसमें थोड़ा ग्रीस लगा लूँगा। जैसे मैंने आपको बोला ग्रीस हमें ज़्यादा नहीं लगाना है, अदरवाइज़ वो डस्ट कलेक्ट करेगा और फिर ये बहुत ज़्यादा जाम हो जाएगी। और दूसरी चीज़ ये है कि मेटल का है तो इतनी जल्दी ये घिसेगा भी नहीं। हाँ एक बात इसमें ज़रूर है, मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट होगा तो उससे भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इतना ज़्यादा यूज़ होने वाली चीज़ नहीं है, ना ही इतनी ज़्यादा स्पीड में यूज़ होगा कि मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट से यहाँ पर कोई दिक्कत हो। कभी-कभी अप डाउन अप डाउन होने वाली सी चीज़ है तो वो कोई सी दिक्कत नहीं इसमें नहीं होगी। बट ये ये जो मेन प्रॉब्लम थी, वो जो विंडो की खड़खड़ खड़खड़ाहट वाली जो अनोइंग सी साउंड आती थी, इरिटेट करती वो साउंड, ये यहाँ पर मैंने पूरी तरीके से सॉल्व कर लिया। अगर आपके पास ये वाला वैगन are, ये वाली वैगन are का ये वाला मॉडल है तो आपके में भी ये चीज़ होती होगी। तो आप देखिए ग्रीस लगाने के बाद थोड़ा स्मूथ हुआ है। नॉर्मली जितना ढीला चलता है उतना ये नहीं है, थोड़ा टाइट है, बट इतना भी टाइट नहीं है कि ये बिल्कुल जाम ही हो जाए, क्योंकि ये मैनुअल विंडोज़ हैं तो इसमें इतना टाइट से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। पावर विंडो होती तो दिक्कत हो सकती थी, मशीन को अप डाउन होने में, मोटर को अप डाउन करने में दिक्कत होती, बट ये मैनुअल है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। साथ ही में इसकी जो खड़खड़ाहट है, जो प्ले है इसमें।
ये पूरी तरीके से कम हो गई है। यहाँ पे देखिए आप, मैं इसको शीशे को ऊपर नीचे कर रहा हूँ, इधर उधर हिला रहा हूँ, थोड़ा बहुत हिलेगा, बट वही है जो पूरी तरीके से प्ले थी, बहुत ज़्यादा अनइवन सी इसमें जो प्ले थी वो प्ले पूरी तरीके से ख़त्म हो चुकी है। अब यहाँ पर क्या करना है, जो लॉक हैं यहाँ पर डोर लॉक हैं, इनमें भी हमें ग्रीसिंग कर लेनी है। जहाँ जहाँ आप करना चाहें, ये तो अच्छा है आपके लिए जितना आप करना चाहें। अब हमें इसको वापसी फिट कर लें। फिट करना बहुत आसान है, थोड़ा मैं फास्ट फॉरवर्ड इसको कर ले रहा हूँ। वापसी से हमको कवर इसमें लगा लेना है प्लास्टिक का और इसको चिपका लेना है, जैसे भी चिपके वैसे भी इसके बाहर से इसका पैनल आ जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। बा-, बाद में ये हमें पत्ती लगा लेनी है। इस पत्ती हैंडल होता है वो फिट होता है, इसको टाइट कर लेना अच्छे से। तो ये हमारा टाइट हो गया। इसके बाद हमें जो इसका जो पैनल है, पैनल मैंने लगा लिया है। अब हमें इसका जो ये हैंडल है, मतलब डोर जिससे डोर पुल करते हैं, पुल वाली नॉब होती है, इसको हमें फिट कर लेना है और इसको भी अच्छे से टाइट कर लेना है। इसको आपको क्या करना है, आप एक तरफ बैठाएंगे और पीछे की तरफ आप इसको खींचेंगे तो ये टाइट हो जाएगी। ध्यान रखिए इसको तोड़िएगा नहीं आप, इसको ज़रा आसानी से मतलब थोड़ा ध्यान से फिट कीजिएगा। अब इसके बाद हमें ये वाला पार्ट भी इसमें फ़िट कर लेना है, इसका हैंडल को इसमें फ़िट कर लेना और इसको भी टाइट कर लेना है। तो ये सब हमारा हो गया है। अब हाँ, मेन चीज़ ये रहती है, तो इसको हमें क्या करना है, जो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ ये मेटल की क्लिप होती है, इसको कुछ इस तरीके से इसमें डालकर आप स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से इसको प्रेस करेंगे तो ये पहले लॉक हो जाएगी। अब इसको हमें सिंपली क्या करना है, इसमें बैठा लेना है तो इसमें बैठ जाएगी। ये कुछ इस तरीके से, इससे window roll down and roll up करते हैं हम। तो ये देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से चल रहा है, थोड़ा बहुत हार्ड है जैसे मैंने आपको बोला था, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है इसमें जो पत्ती लगी है उसकी वजह से हार्ड है, बट बाकी जो काम था वो सारा हमारा हो गया। दोस्तों उम्मीद करता हूँ Video पसंद आएगी, पसंद आई तो लाइक शेयर और subscribe जरूर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट Video में ऐसे किसी टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।